Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है home tab of M S Word, यानी हम अपने डॉक्यूमेंट को home tab की हेल्प से कैसे एडिट कर सकते हैं, चलिए ये देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की अपनी वीडियो। सबसे पहले ms word ओपन कर लेते हैं। और गाइज़, इससे पहले मैंने introduction to M S Word video अपने चैनल पे डाल दी है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके वो वीडियो ज़रूर देख लें, क्योंकि उसमें आपको ms word के बारे में बहुत अच्छी जानकारी मिल रही है। आप अपने ms word को कैसे ओपन करते हैं, किस बार का क्या नाम है, किसका क्या काम है, उसमें मैंने आपको सब कुछ ब्रीफली बता रखा है, तो आप वो वीडियो जाके ज़रूर देख लें। अब चलिए सबसे पहले देखते हैं होम बार क्या चीज़ होती है। तो होम बार में कुछ ऑप्शंस हमें शो कर रहे हैं, जैसे सबसे पहले हमारा ऑप्शन है क्लिपबोर्ड, जिसके अंदर हमें कुछ ऑप्शन शो कर रहे हैं जो है कट, कॉपी, पेस्ट वगैरह। यानी हम अपने डॉक्यूमेंट के अंदर अगर किसी कंटेंट को कट करना चाहते हैं, कॉपी करना चाहते हैं, तो वो इनकी हेल्प से कर सकते हैं। हमारे पास होता है फ़ॉन्ट बॉक्स, जिसकी हेल्प से हम अपने फ़ॉन्ट को एडिट कर सकते हैं। तो अगर हमें फ़ॉन्ट एडिट करना है तो हम फ़ॉन्ट बॉक्स यूज़ करेंगे। फ़ॉन्ट बॉक्स के साइड में ही हमारे पास पैराग्राफ बॉक्स होता है, यानी अगर हम अपने फ़ॉन्ट्स को पैराग्राफ में कन्वर्ट करना चाहते हैं या पैराग्राफ रिलेटेड कोई एडिटिंग करना चाहते हैं तो हम पैराग्राफ बॉक्स की हेल्प से कर सकते हैं। उसी के साथ हमारे पास होता है स्टाइल बॉक्स, जिसमें अलग-अलग टाइप ऑफ स्टाइल्स हैं। अगर मुझे किसी भी तरह की कोई स्टाइल की नीड है तो मैं इसमें जाके सेलेक्ट कर सकता हूँ। कुछ प्री डिफाइंड स्टाइल्स मुझे इसमें पहले से शो कर रहे हैं और मैं चाहूँ तो कुछ न्यू Styles अपने हिसाब से क्रिएट भी कर सकता हूँ। उसी के साथ है एडिटिंग बॉक्स, जिसके अंदर मेरे पास तीन ऑप्शन है, find, रिप्लेस और सेलेक्ट। यानी अगर अपने डॉक्यूमेंट में कुछ find करना चाहूँ, कुछ रिप्लेस करना चाहूँ या सेलेक्ट करना चाहूँ तो मैं अपने एडिटिंग बॉक्स की हेल्प से वो काम कर सकता हूँ। तो ये था हमारा होम बार के कुछ बॉक्सेस जो हमें हेल्प करेंगे हमारे कंटेंट को एडिट करने में। तो चलिए देखते हैं कि हम एक एक बॉक्स की हेल्प से कैसे अपने डॉक्यूमेंट को एडिट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसमें एक पैराग्राफ लिख लेता हूँ। मैं पैराग्राफ को सिंपली कॉपी एंड पेस्ट कर रहा हूँ कि दूसरे सॉफ्टवेयर से, जिसमें मैंने पहले से पैराग्राफ लिख लिया था। मैंने कॉपी एंड पेस्ट कर लिया अपना पैराग्राफ। तो आगे देखते हैं। तो चलिए क्लिप बोर्ड बॉक्स देख लेते हैं सबसे पहले कि हम अपने डॉक्यूमेंट को कट, कॉपी, पेस्ट कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले कट करने के लिए मैं अपने कंटेंट को सेलेक्ट कर लेता हूँ, जितना भी कंटेंट मैं चाहता हूँ कि यहाँ से कट हो जाए। तो मैं चाहता हूँ मेरी ये वाली लाइन यहाँ से कट हो जाए। मैंने अपनी लाइन सेलेक्ट करी एंड जस्ट क्लिक कर दिया कट पे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये यहाँ से गायब हो गई है। फिर है पेस्ट। अगर हम चाहते हैं कि हमने जो लाइन कट करी है वो कहीं और आ जाए, तो मैं अपने कर्सर को मूव कर लेता हूँ कहीं और। देन मैंने पेस्ट पे क्लिक कर दिया तो मेरा डॉक्यूमेंट पेस्ट हो गया है। नेक्स्ट है कॉपी, जिसकी हेल्प से मैं अपनी लाइन को कॉपी कर सकता हूँ। तो जिस भी लाइन को मैं कॉपी करना चाहता हूँ मैं उसे सिलेक्ट कर लेता हूँ और जस्ट कॉपी पे क्लिक कर दिया।
और अब मैं इस लाइन को जहाँ पेस्ट करना चाहता हूँ, मैंने अपना कर्सर वहाँ पुट किया और पेस्ट। तो देखिए कट में क्या हुआ था, कट में वो लाइन वहाँ से गायब हो गई थी और दूसरी जगह आ गई थी, लेकिन कॉपी में सेम लाइन वहाँ पे भी है और जहाँ मैंने चाहा वहाँ दूसरी साइड भी वो पेस्ट हो गई। यानी मैं कॉपी की हेल्प से मल्टीपल लाइंस क्रिएट कर सकता हूँ। देन है हमारा फॉर्मेट पेंटर। तो फॉर्मेट पेंटर कैसे काम करता है ये मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताता हूँ। सबसे पहले हम अपने कंटेंट को थोड़ी बहुत फॉर्मेटिंग देते हैं, देन फॉर्मेट पेंटर क्या होता है मैं आपको सिखा दूँगा। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास फ़ॉन्ट, यानी आपने ये जो कंटेंट लिखा है आप इसे अलग-अलग फ़ॉन्ट में चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। ये कैसे काम करता है मैं दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैंने अपनी एक लाइन सेलेक्ट करी और मैं फ़ॉन्ट में गया और इसमें मैं जो भी फ़ॉन्ट चाहता हूँ वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। ms word में आप हर लाइन को, हर वर्ड को, हर अल्फ़ाबेट को अलग-अलग तरीके के फ़ॉन्ट प्रोवाइड कर सकते हो। तो इसी तरह मैंने अपनी दूसरी लाइन सेलेक्ट करके उसे भी फ़ॉन्ट प्रोवाइड कर दिया है कोई दूसरा, तीसरी लाइन को भी कोई दूसरा फ़ॉन्ट प्रोवाइड कर दिया, कोई अदर फ़ॉन्ट प्रोवाइड कर दिया है। तो देखिए गाइस, मैंने जिस जिस लाइन को सिलेक्ट किया था वो सारी लाइंस अलग-अलग फॉर्मेट में चेंज हो गई हैं। मैं चाहूँ तो मैं यहाँ से कोई भी एक फ़ॉन्ट पहले ही सिलेक्ट कर सकता हूँ और उसके बाद उसे नोट कर सकता हूँ, यानी मैं फ़ॉन्ट सिलेक्ट कर लेता हूँ और अब मैं जो भी लिखना चाहता हूँ वो लिख सकता हूँ। देखिए जो मैं लिख रहा हूँ वो उसी फ़ॉन्ट में लिखा जा रहा है जो मैंने सेलेक्ट किया था। तो आप ये काम कंटेंट को नोट करने से पहले भी कर सकते हो और कंटेंट को नोट करे बाद भी कर सकते हो। देन सेकंड ऑप्शन हमारे पास होता है साइज़। अगर मैं अपने डॉक्यूमेंट का साइज़ चेंज करना चाहूँ, यानी अपने कंटेंट्स के साइज़ चेंज करना चाहूँ, फॉर एग्जांपल मैं इस लाइन का साइज़ कुछ और चाहता हूँ तो मैंने इस लाइन को सिलेक्ट किया और मैं साइज़ में गया। तो देखिए साइज़ में हमारे पास क्या है फ्रेंड्स, एक टेबल फिक्स शो कर रही है, यानी हमें कुछ साइज़ शो कर रहे हैं जो फिक्स्ड है। इसमें हम सबसे छोटा साइज़ जो कर सकते हैं वो 8 कर सकते हैं और सबसे बिगर साइज़ जो कर सकते हैं वो 72 कर सकते हैं। यानी हम इसमें 8 से छोटा नहीं कर सकते और 72 से बड़ा नहीं कर सकते इस टेबल की हेल्प से। बट इसी के साथ हमारे पास दो ऑप्शन और शो कर रहे हैं, एक होता है इंक्रीज साइज़ और एक होता है डिक्रीज साइज़। यानी अगर मैं इंक्रीज साइज़ पे क्लिक करता हूँ, यानी एक जो ए है मेरा ये हमारे साइज़ को इंक्रीज़ कर देगा मोर देन 72, और इसी तरह जो छोटा ए है वो लेस देन 8 कर देगा हमारे फ़ॉन्ट को। फिर इसी के साथ हमारे पास एक ऑप्शन शो कर रहा है जो इसका नाम होता है केसेस। केसेस के अंदर five type of cases mention है हमारे। सबसे पहला केस होता है सेंटेंस केस। सेंटेंस केस होता है हमारा फ्रेंड्स जिसमें फर्स्ट वर्ड कैपिटल होता है और बाकी सब स्मॉल। मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे मैंने एक लाइन सेलेक्ट करी और जब मैंने सेंटेंस केस पे क्लिक किया तो इस लाइन का फर्स्ट वर्ड कैपिटल हो गया और बाकी सब स्मॉल हो गए। तो ये है सेंटेंस केस। देन ऑप्शन होता है हमारे पास लोअर केस, यानी अगर मैं चाहता हूँ कि मैंने कुछ कैपिटल टाइप किया है और वो सब ऑटोमेटिकली स्मॉल हो जाए तो कैसे, चलिए मैं दिखा देता हूँ। मैंने कुछ वर्ड्स कैपिटल में टाइप कर लिए हैं एंड देन मैं उन्हें सेलेक्ट करके जैसे ही लोअर केस पे क्लिक करता हूँ तो वो सब ऑटोमेटिकली स्मॉल हो जाएंगे। इसी का अपोजिट करता है अपर केस, यानी जैसे वर्ड्स मेरे स्मॉल हुए हैं वो सब कैपिटल हो जाएंगे। मैंने अपर केस पे क्लिक किया तो सारे वर्ड कैपिटल हो गए।
देन होता है हमारे पास कैपिटलाइज ईच वर्ड, जिसका काम होता है हर स्पेसिंग के बाद का फर्स्ट वर्ड कैपिटल रह जाएगा। फॉर एग्जांपल मैंने अपने पैराग्राफ में से एक लाइन सेलेक्ट करी और जैसे ही कैपिटलाइज ईच वर्ड पे क्लिक किया तो देखिए हर स्पेसिंग के बाद का जो फर्स्ट वर्ड है वो ऑटो कैपिटल हो गया है। देन हमारे पास टूगल केस होता है, जिसका काम होता है अपोजिट करना। जो वर्ड्स कैपिटल हैं वो स्मॉल हो जाएंगे और जो स्मॉल हैं वो कैपिटल हो जाएंगे। देखिए फ्रेंड जैसे अब हो चुके हैं। देन हमारे पास ऑप्शन होता है बोल्ड, जिसका काम होता है हमारे फ़ॉन्ट को डार्क करना। जैसे कि मैंने अपनी लाइन सेलेक्ट करी, मैं जिस भी वर्ड्स को डार्क करना चाहता हूँ उन वर्ड्स को मैंने सेलेक्ट किया और बोल्ड पे जाके क्लिक कर दिया तो देखिए ये वर्ड्स पहले से थोड़े से डार्क हो गए हैं। हमें ये ईजिली समझ आ रहे हैं कि इन्हें हाईलाइट डार्क किया गया है। इसी के साथ अगला ऑप्शन होता है हमारे पास इटैलिक, जिसका काम होता है अगर हम अपने वर्ड्स को टेढ़ा करना चाहें थोड़ा सा तो कर सकते हैं। जैसे मैंने इटैलिक पे क्लिक किया तो ये थोड़े से टेढ़े हो गए, यानी ये राइट हैंड की तरफ थोड़े से झुक गए हैं। देन नेक्स्ट ऑप्शन हमारे पास होता है अंडरलाइन, जिसका काम होता है हमारे वर्ड्स के नीचे लाइन मेंशन करना। अंडरलाइन में और भी ऑप्शंस हैं। अगर मैं स्मॉल पॉइंट पे क्लिक करता हूँ तो वो मुझे अलग अलग डिफरेंट लाइंस दिखा रहा है। मैं इनमें से कोई भी एक लाइन सेलेक्ट कर सकता हूँ। डिफरेंट कलर दिखा रहा है, मैं अपनी लाइन का कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकता हूँ। इसमें एक पॉइंट ये होता है कि आपको कैसे अंडरस्टैंड होगा कि कौन से वर्ड पे कौन सी फॉर्मेटिंग इनेबल है या कौन से वर्ड पे कौन सी फॉर्मेटिंग इनेबल नहीं है। तो गाइस इसे पता करने के लिए आपको सबसे पहले उस वर्ड को सिलेक्ट करना पड़ेगा जिस वर्ड को आप फॉर्मेट प्रोवाइड करना चाहते हो, एंड देन जो भी फॉर्मेट आप उसे प्रोवाइड करना चाहते हो आप अपने फॉन्ट बॉक्स में जाओ या जिस भी बॉक्स में जाके देना चाहते हो और देखो अगर वो इस तरह डार्क हो रहा हो तो वो ऑप्शन उस पर इनेबल है, और अगर वो डार्क ना हो रहा हो तो यानी वो ऑप्शन उस पर इनेबल नहीं है। देन हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन होता है स्ट्राइक थ्रू, जिसका काम होता है हमारे वर्ड को मिड से कट करना, जिससे कि हमारे रीडर को ये पता चले कि ये वर्ड या तो गलत लिखा हुआ है या रॉन्ग टाइप है। समटाइम्स क्या होता है फ्रेंड्स, हम जब टाइपिंग कर रहे होते हैं तो हमसे कुछ गलत टाइप हो जाता है, तो हम अलाइनमेंट्स की वजह से उस वर्ड को नहीं हटा पाते, तो हम स्ट्राइक थ्रू की हेल्प से उसे कट कर देते हैं, जिससे रीडर को ये पता चल जाता है कि ये वर्ड रॉन्ग टाइप है, जैसे कि अभी हो चुका है। देन हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा सब स्क्रिप्ट। टेंथ तक तो हर किसी ने साइंस पढ़ी है गाइस, तो साइंस में हम एक फार्मूला पढ़ते थे H two O. H two O किस चीज़ का फार्मूला होता था जिसे पता है वो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। तो मैं यहाँ मेंशन कर देता हूँ एच टू ओ। तो देखिए गाइस, एच टू ओ में टू कहाँ होता था हमारा, नीचे की तरफ, लेकिन इसमें जब मैंने टाइप किया तो वो नॉर्मल ऊपर ही है। अगर मैं उसे नीचे भेजना चाहता हूँ तो उसके लिए मुझे सब स्क्रिप्ट यूज़ करना पड़ेगा। मैं टू को सिलेक्ट करता हूँ और जैसे ही सब स्क्रिप्ट ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो मेरा टू नीचे चला जाता है। इसी तरह हमने मैथ्स पढ़ी है गाइस टेंथ तक, तो हर किसी ने पढ़ी ही है। तो मैथ्स में हमारे पास फॉर्मूलेज होते थे टू की पावर फोर, टू की पावर थ्री, टू की पावर टू। तो ये पावर्स क्या कहलाती थी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मैं इसमें लिख लेता हूँ टू की पावर थ्री।
तो मैंने लिखा टू थ्री। अब देखिए गाइस ये सेम आ रहे हैं, लेकिन मैथ्स में हमारे पास जो पावर होती थी वो वर्ड के ऊपर होती थी। तो इसे वर्ड के ऊपर भेजने के लिए मैंने वर्ड को सिलेक्ट किया और जैसे ही मैंने नेक्स्ट ऑप्शन सुपर स्क्रिप्ट पे क्लिक किया तो मेरी पावर ऊपर चली जाएगी। ठीक है गाइस, देन हमारे पास ऑप्शन होता है फॉन्ट में ही टेक्स्ट इफेक्ट, यानी मैं अगर अपने कंटेंट को अलग-अलग इफेक्ट प्रोवाइड करना चाहता हूँ तो इसकी हेल्प से कर सकता हूँ। तो देखिए जैसे मैंने टेक्स्ट इफेक्ट पे क्लिक किया तो मुझे बहुत सारे मेरे ऑप्शन शो कर गए हैं कि मैं अपने कंटेंट को इनमें से किसी भी एक स्टाइल में प्रोवाइड कर सकता हूँ, उन्हें आउटलाइंस दे सकता हूँ, शेडो प्रोवाइड कर सकता हूँ, रिफ्लेक्शंस दे सकता हूँ, ग्लो प्रोवाइड कर सकता हूँ, नंबर्स स्टाइल प्रोवाइड कर सकता हूँ। ठीक है गाइस, और हाँ गाइस 2007 या उससे ओल्ड वर्जन्स में ये ऑप्शन हमें home menu में नहीं मिलता है, बट इसमें कोई इतनी दिक्कत वाली बात नहीं है गाइस, क्योंकि ये ऑप्शन आपको इंसर्ट मेन्यू बार में वर्ड आर्ट के नाम से मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए मैं करके दिखा देता हूँ ये ऑप्शन कैसे काम करता है। मैंने अपने वर्ड्स को सेलेक्ट किया और जो भी मैं स्टाइल प्रोवाइड करना चाहता हूँ मैं वो सेलेक्ट कर सकता हूँ। ऐसे मैंने किसी और को सेलेक्ट किया और उसे कोई दूसरा स्टाइल प्रोवाइड कर दिया, मैं किसी को आउटलाइन दे सकता हूँ, रिफ्लेक्शंस प्रोवाइड कर सकता हूँ, शेडोज़ प्रोवाइड कर सकता हूँ। देन हमारे पास नेक्स्ट मेन्यू होता है हमारा हाईलाइट। हाईलाइटिंग का काम होता है जैसे कि हम बुक्स वगैरह पढ़ते हैं तो उसमें जो हमारे इंपॉर्टेंट नोट्स होते हैं हम उन्हें हाईलाइट कर लेते हैं हाईलाइटर्स की हेल्प से। तो इसी तरह मैं अपने डॉक्यूमेंट में भी किसी चीज़ को हाईलाइट करना चाहूँ तो हाईलाइट कर सकता हूँ। मैं जस्ट उसे सेलेक्ट करूँगा और जिस भी कलर से हाईलाइट करना चाहता हूँ वो कलर सेलेक्ट कर लूँगा, तो ये उस कलर में हाईलाइट हो जाएगा। देन जो हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन होता है गाइस वो होता है फॉन्ट कलर, यानी मैंने अपना जो कंटेंट लिखा है मैं उसे अलग-अलग कलर में डालना चाहूँ तो भी मैं यहाँ से प्रोवाइड कर सकता हूँ। तो देख लेते हैं कैसे काम कर रहा है। मैंने अपने वर्ड्स को सिलेक्ट किया और यहाँ से जो भी फॉन्ट कलर प्रोवाइड करना चाहता हूँ वो कलर प्रोवाइड कर सकता हूँ। ये काफ़ी हद तक सिमिलर होता है आपके टेक्स्ट इफेक्ट की तरह ही। टेक्स्ट इफेक्ट और फॉन्ट कलर में बस इतना सा ही डिफरेंस होता है गाइस कि फॉन्ट कलर आपको सॉलिड कलर्स प्रोवाइड करते हैं और टेक्स्ट इफेक्ट आपको ग्रेडियंट कलर प्रोवाइड करते हैं। ग्रेडियंट कलर मीन्स होता है कि शेडोज़ आपको मिल जाएंगी, शेड्स आपको मिल जाएंगी, यानी आप चाहें तो अपने फॉन्ट में एक साथ दो शेड्स फिल कर सकते हैं। और टेक्स्ट कलर में ये सॉलिड होता है, यानी जो कलर आप सिलेक्ट कर लोगे वो डार्क आपको शो करेगा। चलिए क्लिप बोर्ड में हमारा एक ऑप्शन रह गया था फॉर्मेट पेंटर में, आपको वो बता देता हूँ कि वो कैसे काम करेगा, क्योंकि मैंने उस टाइम आपको बताया था कि फॉर्मेटिंग पहले हम डॉक्यूमेंट में कर लेते हैं, देन हम अपने फॉर्मेट पेंटर का यूज़ करते हैं। तो फॉर्मेट पेंटर का काम होता है कि कोई स्टाइल, कोई फॉर्मेट आपने अपने कंटेंट को प्रोवाइड कर रखा है और वही सेम फॉर्मेट आप किसी और कंटेंट को प्रोवाइड करना चाहते हैं। तो सबसे पहले तो जो कंटेंट आप कॉपी करना चाहते हैं, यानी जो फॉर्मेट आप कंटेंट का कॉपी करना चाहते हैं उस कंटेंट को सिलेक्ट कर लीजिए, देन फॉर्मेट पेंटर पर क्लिक कीजिए और अब उस कंटेंट को सिलेक्ट कर लीजिए जिस पे आप वो फॉर्मेट कॉपी करना चाहते हैं। तो आपका पूरा कंटेंट उसी फॉर्मेट में चेंज हो जाएगा जो आपने पहले सेलेक्ट किया था, जैसे कि अभी हो चुका है गाइस। तो अब हम अपने थर्ड बॉक्स की तरफ चलते हैं जो था हमारा पैराग्राफ बॉक्स। पैराग्राफ बॉक्स में जो हमारा सबसे पहला ऑप्शन है वो होता है bullets, यानी अगर आप अपने कंटेंट को पॉइंट्स में डिवाइड करना चाहते हैं तो इन bullets की हेल्प से कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने अपने पैराग्राफ को सिलेक्ट किया और मैं bullets में गया ये सारी डिज़ाइन बुलेट्स होती हैं गाइस। अगर आप इनमें से किसी भी डिज़ाइन बुलेट्स को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो वो सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए जितना एरिया मैंने सेलेक्ट किया था वो सारा मेरे बुलेट्स में कन्वर्ट हो गया है, जिससे मुझे ये पता चल रहा है कि ये अलग-अलग पैराग्राफ या उसके अलग-अलग पॉइंट्स हैं। तो इसी के साथ जो हमारे पास बुलेट्स होती हैं वो होती है नंबर्स बुलेट, यानी पहले थे हमारे पास डिज़ाइन बुलेट्स, यानी अगर हम डिज़ाइन प्रोवाइड करना चाहें तो ये है नंबर्स बुलेट। अगर हम अपने डॉक्यूमेंट को नंबर्स या अल्फ़ाबेट्स में डिवाइड करना चाहते हैं तो इनकी हेल्प से कर सकते हैं। फिर इसी के साथ हमारे पास जो ऑप्शन होता है गाइस वो होता है मल्टी लेवल बुलेट्स, यानी अगर मैं पॉइंट्स के भी पॉइंट्स बनाना चाहूँ तो इसकी हेल्प से क्रिएट कर सकता हूँ। देख लीजिए जैसे इसमें शो कर रहे हैं कि मेरे पॉइंट्स के भी पॉइंट्स मैं इनकी हेल्प से क्रिएट कर सकता हूँ। जिस भी तरीके से मैं चाहूँ वो यहाँ से सेलेक्ट कर सकता हूँ। ठीक है गाइस। देन हमारे पास इंडेंट ऑप्शन होते हैं, दो इंडेंट होते हैं हमारे पास, एक होता है इंक्रीज इंडेंट, एक होता है डिक्रीज इंडेंट। इंक्रीज इंडेंट की हेल्प से हम अपने कंटेंट को लेफ्ट टू राइट की तरफ बढ़ा सकते हैं और डिक्रीज इंडेंट की हेल्प से हम अपने कंटेंट को राइट टू लेफ्ट ला सकते हैं। देन हमारे पास ऑप्शन होता है सॉर्टिंग, जिसका काम होता है सॉर्ट करना। जैसे कि आप अपने फ़ोन वगैरह में सॉर्टिंग करके रखते हैं, अपने कंटेंट्स को अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में लगा के रखते हैं, चाहे आप म्यूज़िक सुन रहे हो चाहे आप ऐप्स हैं, तो इसी तरह आप डॉक्यूमेंट्स में भी अपनी सॉर्टिंग कर सकते हो अपने कंटेंट्स को। सॉर्ट करने के लिए मैं पहले कुछ अल्फ़ाबेट्स लिख लेता हूँ जो मैं रैंडमली लिख रहा हूँ, एक ऑर्डर में नहीं लिख रहा हूँ। मैंने कुछ अल्फ़ाबेट्स मेंशन कर लिए हैं। अब मैं चाहता हूँ कि ये अल्फ़ाबेट ऑटोमेटिकली ऑर्डर में लग जाएँ, तो मैंने सॉर्ट इन्हें सबको सेलेक्ट किया और मैं सॉर्ट में गया। तो वो मुझसे पूछा है कि मैं किस तरह अपने कंटेंट को सॉर्ट करना चाहता हूँ, असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग। मैं जो भी चाहता हूँ मैंने वो सेलेक्ट किया और ओके। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो भी रैंडम अल्फ़ाबेट्स लिखे थे वो ऑटोमेटिकली सॉर्ट हो गए हैं। आप इसी तरह नंबर्स को भी सॉर्ट कर सकते हो, ठीक है। देन हमारे पास ऑप्शन होता है गाइस पाई। पाई तो हम सब ने मैथ्स में यूज़ किया ही है, तो अगर मैं यहाँ पे पाई पुट करना चाहूँ तो मैं पाई पे क्लिक करके यहाँ पुट कर सकता हूँ। उसके बाद हमारे पास जो अगले ऑप्शन होते हैं पैराग्राफ बॉक्स में, वो होते हैं हमारी अलाइनमेंट्स। तो यहाँ पे हमें three types of alignments mention है guys. First is left, second is centre and third is right. Left alignment का काम होता है हम जो भी वर्क कर रहे हैं वो लेफ्ट साइड से हमारा स्टार्टअप हो रहा है। इसी के साथ अगर मैं सेंटर अलाइनमेंट पे क्लिक कर देता हूँ तो मेरा जो भी वर्क है वो बिल्कुल सेंटर में आ चुका है। और ऐसे ही अगर मैं चाहता हूँ कि मेरा वर्क राइट से स्टार्टअप हो तो मैं राइट अलाइनमेंट पे क्लिक कर देता हूँ, तो मेरा वर्क राइट साइड पे आ गया है। देन हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन होता है लाइन स्पेसिंग। लाइन स्पेसिंग का काम होता है गाइस लाइन के बीच में गैप करना, यानी मेरे पास ये जो लाइन्स है अगर मैं इनके गैपिंग को कम ज़्यादा करना चाहता हूँ तो लाइन स्पेसिंग की हेल्प से कर सकता हूँ। हमारी जो डिफ़ॉल्ट लाइन स्पेसिंग होती है वो होती है 1.115, ठीक है गाइस। मैं चाहूँ तो इसे इससे इंक्रीज़ कर सकता हूँ, मेरे पास और भी ऑप्शन है, 3.0 तक के ऑप्शन है मेरे पास, मैं इन्हें 3.0 तक स्पेस बढ़ा सकता हूँ और मिनिमम मैं 1.0 कर सकता हूँ गाइस। देन हमारे पास जो ऑप्शन होता है वो होता है लाइन कलर।
अगर मैं चाहता हूँ कि मैं पूरी की पूरी लाइन को कोई कलर प्रोवाइड कर दूँ तो मैं इसकी हेल्प से लाइन कलर प्रोवाइड कर सकता हूँ। देखिए जैसे मैंने लाइन कलर सेलेक्ट कर लिया है अपना, जो भी मैं लाइन कलर प्रोवाइड करना चाहता हूँ, तो इसने मेरे पूरे के पूरे पैराग्राफ को लाइन कलर प्रोवाइड कर दिया है। एक पॉइंट हमारा उठता है कि हाईलाइटर और लाइन कलर में क्या डिफरेंस है। तो हाईलाइटर का काम होता है जितना एरिया आप सिलेक्ट कर रहे हो उतने एरिया को कलर करना, और लाइन कलर आपकी पूरी की पूरी लाइन को कलर कर देगी। मैं चाहूँ तो लाइन कलर के साथ साथ हाईलाइटर भी प्रोवाइड कर सकता हूँ। जैसे कि मैंने लाइन कलर दे ही रखा है, मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके हाईलाइटर भी प्रोवाइड कर देता हूँ। ठीक है गाइस, देन हमारे पास ऑप्शन होते हैं बॉर्डर। अगर हम अपने पैराग्राफ में बॉर्डर लगाना चाहते हैं कहीं पे भी, तो मैं ऑल बॉर्डर करता हूँ तो मेरे सारे पैराग्राफ पे बॉर्डर आ गए। मैं इसमें पर्टिकुलर कोई बॉर्डर चाहता हूँ तो वो भी मेंशन कर सकता हूँ, कोई बॉर्डर हटाना चाहता हूँ पर्टिकुलर तो भी हटा सकता हूँ। जैसे बॉटम है, टॉप है, लेफ्ट है, राइट है, आप नो बॉर्डर कर देंगे तो आपका कोई भी बॉर्डर नहीं रहेगा और ऑल बॉर्डर में आपके सारे साइड बॉर्डर्स आ जाते हैं। ओके गाइस, तो इसी के साथ हमारा पैराग्राफ बॉक्स भी कंप्लीट हो गया है। देन जो हमारे पास नेक्स्ट बॉक्स है वो है स्टाइल बॉक्स। स्टाइल बॉक्स का काम होता है गाइस कि इसके हम अपने कंटेंट्स को ईजिली हेडिंग प्रोवाइड कर सकते हैं, टाइटल्स प्रोवाइड कर सकते हैं। जैसे कि आप बुक्स वगैरह, नॉवेल्स वगैरह में देखते हैं, आपकी जो हेडिंग्स होती हैं वो अलग शो होती हैं, टाइटल्स आपको अलग से पता चल जाते हैं, नॉर्मल कंटेंट आपको अलग से पता चल जाता है। तो इसी तरह मैं अपने पैराग्राफ में जिसे जिसे हेडिंग प्रोवाइड करना चाहता हूँ, मैं ईजिली उसे सिलेक्ट करके यहाँ पे प्री डिफाइंड हेडिंग्स मेरी कुछ बनी हुई हैं, मैं उन पर क्लिक करके उन्हें हेडिंग्स बना सकता हूँ। मेरे पास प्री डिफाइंड टाइटल्स बने हुए हैं, मैं चाहूँ तो उन टाइटल्स को भी क्रिएट कर सकता हूँ। मैं खुद से अपना कोई स्टाइल क्रिएट करना चाहता हूँ गाइस, तो मैं इस पॉइंट पर क्लिक करता हूँ और इसमें जाके क्रिएट स्टाइल में चला जाऊँगा। तो क्रिएट स्टाइल में जाने पे मेरे पास एक पर्टिकुलर अलग से विंडो आ गई है, जिसमें मैं मॉडिफाई में जाके अपने फ़ॉन्ट्स को, अपने कलर को, अपने स्टाइल की साइज़ को, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन जो भी रखना चाहता हूँ वो सारी एडिटिंग यहाँ कर सकता हूँ। एंड देन ओके करने पे मेरा वो स्टाइल क्रिएट हो जाएगा। 2007 या उससे ओल्ड वर्जन के लिए गाइस अलग से एक ऑप्शन इसी के साइड में दिया होता है चेंज स्टाइल करके, आप उसमें जाके ये सारे काम कर सकते हो। इसमें डायरेक्ट पॉइंट यहाँ मेंशन है और बाकी सब में आपको चेंज स्टाइल करके ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है गाइस, तो हमारा स्टाइल बॉक्स भी कंप्लीट हो जाता है यहीं। देन हमारे पास लास्ट बॉक्स बचता है होम बार का, एडिटिंग बॉक्स। तो इसमें कुछ खास गाइस नहीं है, एक ऑप्शन है सिंपल सा फाइंड, यानी अगर आप कुछ फाइंड करना चाहते हैं अपने डॉक्यूमेंट में, आपने इतने सारे वर्ड्स, इतने सारे अल्फ़ाबेट्स मेंशन कर रखे हैं, तो आप फाइंड में चले जाइए, आप जो भी फाइंड करना चाहते हैं यहाँ पे वो मेंशन कर दीजिए। क्योंकि ये 2019 है तो इस ये लेफ्ट हैंड पे खुल के आया है, अदरवाइज बाकी पैकेज में ये आपको एक बॉक्स की तरह आपके पेज पर शो कर जाएगा। इसी के बाद अगला ऑप्शन होता है हमारे पास गाइज रिप्लेस, यानी कि अगर हम किसी वर्ड को किसी अदर वर्ड में रिप्लेस करना चाहें तो। तो देखिए गाइज, जैसे रिप्लेस पे मैंने क्लिक किया तो जो ये बॉक्स ओपन होके आया है इसी तरह आपके पुराने वर्जन में आपको शो करेगा। थ्री इडियट्स तो सबने देखी है गाइज, तो रिप्लेस ऑप्शन के लिए सबसे अच्छा एग्जांपल हमारे पास वही है। उसमें जिस तरह मूवी में पूरी स्पीच चेंज करी जाती है, तो यही काम होता है रिप्लेस का। अगर हम किसी पर्टिकुलर वर्ड्स को किसी और वर्ड्स में चेंज करना चाहते हैं तो रिप्लेस की हेल्प से कर सकते हैं। तो मैं find वर्ड में मेंशन कर देता हूँ अपना वो वर्ड या अल्फ़ाबेट जिसे मैं बदलना चाहता हूँ, और रिप्लेस विद में मैं उस वर्ड को जिस चीज़ से रिप्लेस करना चाहता हूँ। देन अगर मैं वन टाइम अपने रिप्लेस पे क्लिक करता हूँ गाइस, तो जो मेरा एक वर्ड सिलेक्शन दिखा रहा है मुझे सिर्फ वही चेंज होगा। लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि एक बार क्लिक करने पे मेरे सारे वो वर्ड्स चेंज हो जाएँ तो मैं रिप्लेस ऑल पे क्लिक कर दूंगा तो मेरे सारे वर्ड्स ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएंगे। देन हमारे पास ऑप्शन होता है गाइस सेलेक्ट ऑल, यानी मैं अगर अपने पूरे डॉक्यूमेंट को वन टाइम पे सेलेक्ट करना चाहूँ तो इस ऑप्शन की हेल्प से पूरे डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो चलिए इसी के साथ हमारी वीडियो आज की यहीं ख़त्म होती है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और शेयर करना मत भूलिएगा गाइस।